स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपका हमारे चैनल Bihari family में। साथियों, इस वीडियो में हम कवर करेंगे गांधी जी से जुड़ा हुआ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को, गांधी युग के बारे में। इससे सक्षमता परीक्षा में और बीपीएससी में भी बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अभी सक्षमता परीक्षा जो चल रहा है उसमें इससे 5 से 10 क्वेश्चन तक पूछा जा रहा है। इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा देखें बिना स्किप किए हुए। क्वेश्चन को इसी में से घुमा फिरा के पूछा जा रहा है। मैं सभी महत्वपूर्ण को कवर करूंगा। तो शुरू करते हैं। शुरू करने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सब समय प्राप्त होता रहे। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा? तो किस कानून को काला कानून कहा? तो रॉलेट एक्ट। अगला है, इनकलाब का नारा किसने दिया? इनकलाब का नारा मोहम्मद इकबाल ने दिया। इनकलाब का नारा मोहम्मद इकबाल के द्वारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सबसे पहले कहां प्रयुक्त की? तो सत्याग्रह सबसे पहले कहां उन्होंने किया था? तो चंपारण में, चंपारण में सत्याग्रह किया था। फिनिक्स फॉर्म की स्थापना किसने की थी? तो फिनिक्स फॉर्म की स्थापना महात्मा गांधी ने की थी। फिनिक्स फॉर्म कहां की स्थापना उन्होंने कहां की थी? तो दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने फिनिक्स फॉर्म की स्थापना की थी। यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला है, अंग्रेज पुलिस अफसर कैप्टन सांड्स किसके द्वारा गोली से मारा गया? तो कैप्टन सांड्स को गोली से मारा था भगत सिंह ने, भगत सिंह ने गोली से मारा था। आगे है, गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? तो सही जवाब हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। जय हिंद का नारा किसने दिया? तो जय हिंद का नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। जय हिंद का नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। आगे है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे? तो महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत 1915 में लौटे। आगे देखते हैं, वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद निम्नलिखित में से किस राज्य को भारत संघ में सैनिक कार्रवाई द्वारा बलपूर्वक मिलाया गया? तो सैनिक कार्रवाई द्वारा किस राज्य को मिलाया गया था? तो इसमें से सही जवाब हो जाएगा हैदराबाद। हैदराबाद को सैनिक कार्रवाई के द्वारा मिलाया गया था। आगे है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी सम्मेलन में वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। यह त्रिपुरी कहाँ है? तो यह त्रिपुरी जो है जबलपुर में है। इससे जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि किन्हें गांधी जी के जिद के कारण कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा देना पड़ा था? तो सही जवाब हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस को। सुभाष चंद्र बोस को गांधी जी के कारण अध्यक्ष पद से इस्तीफा देना पड़ा था, क्योंकि गांधी जी के जो प्रत्याशी थे वह रमैया जी थे, रमैया जी थे। और जब उसमें सुभाष चंद्र बोस जी जीत जाते हैं तो गांधी जी कहते हैं कि यह रमैया की हार नहीं, मेरी हार है, यह मेरी हार है। इस वजह से कांग्रेस का पूरा कमेटी जो होता है वह इस्तीफा देता है। क्योंकि गांधी जी नाराज हो जाते हैं, इसलिए कांग्रेस का पूरा कार्य समिति इस्तीफा दे देता है। मजबूरन सुभाष चंद्र बोस जी को भी इस्तीफा देना पड़ता है। यह घटना कब की है? तो उन्नीस सौ उनचालीस की है।
आगे है, किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा? किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा? दो, दो बार लिखा गया है तो आप इसे एक बार ही पढ़ें। तो यह किसने कहा था? तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। आगे है, किसने सुझाव दिया था स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? तो महात्मा गांधी जी ने सुझाव दिया था। आगे है, देशबंधु की उपाधि संबंधित है। देशबंधु की उपाधि किससे संबंधित है? तो देशबंधु चितरंजन दास, देशबंधु चितरंजन दास को कहा गया है। त्रिपुरी संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? त्रिपुरी संकट की समाप्ति के बाद यानी जब सुभाष चंद्र बोस जी ने इस्तीफा दे दिया था तो उसके बाद अध्यक्ष बनाया गया था राजेंद्र प्रसाद जी को। रमैया जी भी नहीं बने थे, कौन बने थे? तो राजेंद्र प्रसाद। आगे है, कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया? तो भारत छोड़ो 1942, भारत छोड़ो 1942। आगे देखते हैं, भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी द्वारा स्थापित साबरमती आश्रम किस नगर के बाहर स्थित है? तो किस नगर के बाहर? तो साबरमती जो है अहमदाबाद में है, साबरमती अहमदाबाद शहर से बाहर है। आगे है, सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया, कब दिया? तो कब दिया? तो 1943 में। आप यह याद रख सकते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन शुरू होने के ठीक बाद, भारत छोड़ो आंदोलन शुरू होने के ठीक बाद। आगे है, भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख बनाया था। भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख बनाया था तो महात्मा गांधी ने बनाया था, महात्मा गांधी ने बनाया था। आगे है, असहयोग आंदोलन 1920-1922 को क्यों निलंबित करना पड़ा था? तो आप जानते होंगे कि असहयोग आंदोलन को जो है चौरा चौरी हिंसक घटना के बाद जो है वह स्थगित करना पड़ा था। इससे जुड़ा हुआ डेट पूछता है कि असहयोग आंदोलन को स्थगित जो किया गया था, चौरा चौरी कांड जो हुआ था, वह चौरा चौरी कांड कब हुआ था? तो चौरा चौरी कांड कब हुआ था? तो पांच फरवरी, पांच फरवरी, पांच फरवरी 1922 को हुआ था। यह पूछा गया है क्वेश्चन और यह क्वेश्चन रिपीट किया जा रहा है सक्षमता परीक्षा में, इसे आप अच्छे से याद कर ले। 5 फरवरी 1922 को चौरा चौरी हिंसक घटना हुई थी, चौरा चौरी कांड। आगे है, किसने असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों का जलाया जाना एक निष्ठा बर्बादी बताया था? एक निष्ठावादी बर्बादी बताया था तो रविंद्रनाथ टैगोर ने बताया था। ये इनका यह कहना था कि किसी का विरोध करने के लिए हम अपना नुकसान क्यों करें। आगे है, वर्ष 1919 में जालियांवाला बाग हत्याकांड कहां पर हुआ था? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड कहां पर हुआ था? तो अमृतसर में हुआ था। अमृतसर में जालियांवाला बाग है तो अमृतसर में हुआ था। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस आंदोलन में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई? तो बारदोली सत्याग्रह, बारदोली सत्याग्रह में जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई थी। अगला है, नमक सत्याग्रह किस ईस्वी में प्रारंभ हुआ था? तो नमक सत्याग्रह 1930 में प्रारंभ हुआ था। नमक सत्याग्रह 1930 में प्रारंभ हुआ था। कहां हुआ था? तो दांडी में, दांडी यात्रा किया गया था इसके लिए। भारत में द्वैध शासन प्रारंभ किया गया तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिसोर्स 1919 के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कृत्य के कारण भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी? तो किस कृत्य के कारण? तो वर्ष 1928 में लाहौर में सांड्स की हत्या, इसमें सांड्स की हत्या यानी सी ऑप्शन जो है यहां से पूछा जाता है, लगातार सक्षमता परीक्षा में कई क्वेश्चन इससे पूछा जा चुका है। इसमें पूछा जाता है कि भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को कब फांसी दी गई थी, डेट पूछा जाता है, तो 22 मार्च 1931 को, सॉरी 23 मार्च 1931 को, 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी। और यह इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि 23 मार्च 1931 को किन्हें फांसी दी गई, ऑप्शन में इन तीनों में से कोई एक नाम डाल दिया जाता है, तो आप कंफ्यूज ना हो, इस क्वेश्चन को सही से याद कर ले। 23 मार्च 1931 को तीन लोगों को फांसी दी गई थी, भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को। किस चीज के लिए फांसी दी गई थी? तो 1928 में लाहौर में सांड्स की हत्या के कारण। अगला क्वेश्चन है, भारत में साइमन कमीशन के बहिष्कार का मुख्य कारण था। तो भारत में साइमन कमीशन के बहिष्कार का मुख्य कारण था कि इसके सभी सदस्य जो थे वह क्या थे? अंग्रेज थे। अगला है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत बिना मुकदमा और दोष के दोष सिद्धि के ही विधि न्यायालय ने किसी भी व्यक्ति को कैद करने का प्राधिकार सरकार को दिया था? तो यह रॉलेट एक्ट में दिया गया था 1919, रॉलेट एक्ट 1919। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 की अध्यक्षता की थी? तो कराची अधिवेशन 1931 की अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। आगे है, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है? सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है, सविनय अवज्ञा आंदोलन से। इसका डेट आप याद कर लें, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931। आगे है, करो या मरो, डू और डाई का मंत्र किसने दिया था? तो करो और मरो का नारा दिया था महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम महाराज्यपाल यानी गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे, लॉर्ड माउंटबेटन।
अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया था महात्मा गांधी ने। भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया था महात्मा गांधी ने। किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संघीय संरचना प्रस्तुत की गई? तो 1935 अधिनियम, 1935 अधिनियम। 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश्य था, बटलर कमेटी, कमेटी का उद्देश्य क्या था? तो भारतीय सरकार तथा देशी राज्यों के बीच संबंधों को सुधारना, भारतीय सरकार और देशी राज्यों के बीच संबंधों को सुधारना। अगला है, काकोरी ट्रेन डकैती कांड के नायक कौन थे? तो इसके नायक थे राम प्रसाद बिस्मिल, इसके नायक थे राम प्रसाद बिस्मिल। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1938 का अधिवेशन किस शहर में हुआ था? तो 1938 का अधिवेशन हुआ था हरिपुरा में, हरिपुरा में। आगे है 1919 के अधिनियम में द्वैध शासन धारणा को किस व्यक्ति ने परिचित कराया, वे कौन थे? तो द्वैध शासन से परिचित कराया चेम्सफोर्ड, चेम्सफोर्ड। अगला है 1947 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता उन्नीस सौ सैंतालीस यानी जिस वर्ष भारत आजाद हुआ था उस वर्ष किन्हें कौन किए थे? तो राजेंद्र प्रसाद। आगे है निम्नलिखित में से किसने 23 फरवरी 1946 को रॉयल इंडियन नेवी के विरोधियों को आत्मसमर्पण के लिए राजी किया था? तो वल्लभ भाई पटेल और मोहम्मद अली जिन्ना। आगे है भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री, तो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे चर्चिल, विंस्टन चर्चिल। आगे है 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल में महात्मा गांधी ने आम-, आमरण, आमरण अनशन किसके विरोध में किया था? तो रैमसे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के विरोध में, अवार्ड के विरोध में। आगे है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान साइमन कमीशन की नियुक्ति निम्न उद्देश्य के लिए हुई थी, तो 1919 के सुधारों की प्रगति की समीक्षा के लिए हुई थी। आगे है निम्नलिखित आंदोलनों में किसमें महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को, भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में पहली बार प्रयोग किया था? तो पहली बार जो है वह मील मजदूर हड़ताल, अहमदाबाद का मील मजदूर हड़ताल जो कि 1948 में हुआ था, इसमें उन्होंने पहली बार भूख हड़ताल का सहारा लिया था। अगला क्वेश्चन है कहां 21 अक्टूबर 1943 को स्वतंत्र भारत की आजाद हिंद सरकार की घोषणा की गई थी? तो आजाद हिंद सरकार की घोषणा की गई थी सिंगापुर में। जालियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश दिया था, किसने दिया था? तो आर एच डायर ने दिया था, आर एच डायर ने दिया था। आगे है वर्ष 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक कौन थे? तो अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक थे महात्मा गांधी। आगे है महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। सुभाष चंद्र बोस ने सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहा था। और महात्मा शब्द जो है, महात्मा उनको सर्वप्रथम कहा था रविंद्रनाथ टैगोर ने। याद रख लीजिएगा जैसे भी कि महात्मा उनको सर्वप्रथम रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था। अगला है, सभी के सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 की प्रकाष्ठा में गांधी जी ने किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन में के समय जो है वह कौन सा हुआ था समझौता? तो गांधी इरविन समझौता, लॉर्ड इरविन के साथ उन्होंने हस्ताक्षर किए थे। आगे देखते हैं, क्रिप्स मिशन 1942 के असफल होने का सबसे महत्वपूर्ण कारण कौन सा था? तो क्रिप्स मिशन असफल जो हुआ था उसका सबसे महत्वपूर्ण कारण था क्रिप्स का ग्रहण करने या छोड़ देने वाला दृष्टिकोण। क्रिप्स का ग्रहण करने या छोड़ देने वाला दृष्टिकोण। आगे है, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम था। तो दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने जो पत्रिका प्रकाशित किया था उसका नाम था इंडियन ओपिनियन, इंडियन ओपिनियन। आगे है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष रहने वाले थे Abul Kalam Azad. Indian Liberal Federation की स्थापना किसने की? तो इंडियन लिबरल फेडरल की स्थापना की S N Banerjee, S N Banerjee. आगे है, जब 15 अगस्त उन्नीस को भारत ने अपनी पहली आजादी का जश्न मनाया तब महात्मा गांधी थे। महात्मा गांधी कहाँ थे? तो महात्मा गांधी उस समय कलकत्ता में थे। जब भारत आजाद हुआ था, 15 अगस्त को जब जश्न मनाया जा रहा था तो उस समय महात्मा गांधी कलकत्ता में थे। आगे है, महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना की थी जब वे जब वे जहाज से इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका की यात्रा कर रहे थे तो उन्होंने जहाज पर ही यह पुस्तक लिखी थी, हिंद स्वराज। अगला है, भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? माउंटबेटन योजना। माउंटबेटन योजना के तहत भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन हुआ था। अगला है, भारत एवं पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया था? भारत और पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया था? Sir Cyril Radcliffe, sir Cyril Radcliffe. इसीलिए इससे जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन पूछता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी रेखा है? कौन सी रेखा है? तो रेड क्लिफ रेखा है, रेड क्लिफ रेखा है।
अगला है, महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? तो महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी 1948 को हुई थी। अगला है, भारत की आजादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो भारत के आजादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे जीबी कृपलानी। कौन सा भारतीय स्वतंत्र भारतीय स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल बना? तो स्वतंत्र भारत के पहला गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी। निम्नलिखित में से कौन भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं था? तो भारत छोड़ो आंदोलन में बी आर अंबेडकर शामिल नहीं थे, बाद बाकी ये तीनों शामिल थे। अगला है, कायदे आजम किसे कहा जाता है? तो कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को कहा जाता है। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था। अगला है, गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे। अगला है, गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने? तो मात्र एक बार बने थे बेलगांव अधिवेशन में। अब है, असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? तो असहयोग आंदोलन के समय लॉर्ड चेम्सफोर्ड भारत के वायसराय थे। भारत में जब क्रिप्स मिशन आया उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो क्रिप्स मिशन के समय भारत का वायसराय, वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो। अगला है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चर्चित पुस्तक इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक, तो इंडिया फॉर इंडियंस तो Chittaranjan Das. Who lives if India dies किसकी युक्ति है? जवाहरलाल नेहरू की। आगे देखते हैं, जनरल माइकल ओ डायर की हत्या किसने की? तो जनरल माइकल ओ डायर की हत्या की थी उधम सिंह ने। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा मध्य रात्रि के टकोर पर जब संसार सोता है भारत अपने जीवन और स्वतंत्रता के लिए जाग उठेगा? तो जवाहरलाल नेहरू ने किया कहा था यह। आगे है, साइमन कमीशन का भारत आगमन किस वर्ष हुआ था? तो साइमन कमीशन का भारत आगमन 1928 में हुआ था। चौरा चौरी नामक प्रसिद्ध स्थल कहाँ है? यह क्वेश्चन भी दो तीन शिफ्ट में पूछा गया है, इसलिए इस क्वेश्चन को आप निश्चित रूप से याद रख ले। चौरा चौरी नामक प्रसिद्ध स्थल गोरखपुर में है, गोरखपुर में है। पूछेगा कि किस राज्य में है, तो उत्तर प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश यानी यूपी, यूपी में है चौरा चौरी नामक प्रसिद्ध स्थल। किस शहर में है? तो गोरखपुर। शहर का नाम दिया रहे तो आप लगाइएगा गोरखपुर, राज्य का नाम पूछे तो उत्तर प्रदेश, चौरा चौरी। चौरा चौरी से जुड़ा हुआ दूसरा क्वेश्चन पूछता है कि किस घटना के बाद असहयोग आंदोलन को रोक दिया गया? तो चौरा चौरी घटना के बाद जो है असहयोग आंदोलन को रोक दिया गया। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी अस्तित्व किस वर्ष आया? तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जो है अस्तित्व में 1925 में आया। आगे है ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार ने पहली बार यह घोषणा की कि उनकी मंशा भारत में धीरे धीरे एक उत्तरदायी सरकार बनाने की है। तो किसके द्वारा घोषणा की थी? तो अगस्त घोषणा अगस्त घोषणा 1917 इसको अगस्त घोषणा का नाम दिया गया है 1917। आगे है महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले। अगला है 1923 ईस्वी में चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने कहां स्वराज पार्टी की स्थापना की थी? कहां की थी? तो इलाहाबाद में की थी, इलाहाबाद में। इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछता है कि स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने की थी। कहां की थी? तो इलाहाबाद में की थी। कब की थी? तो 1923 ईस्वी में की थी। आगे है सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा के रचनाकार कौन है? तो सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा के रचनाकार हैं इकबाल। कौन है? तो इकबाल हैं। अगला क्वेश्चन है कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई है? तो कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई है? तो discovery of India, discovery of India यह भी काफी पूछा जा रहा है। अगला क्वेश्चन है दीन बंधु के नाम से कौन विख्यात हैं? तो तो सी एफ एंड्रयूज। अगला है जालियांवाला बाग के नरसंहार के समय भारत का वायसराय कौन था? तो जालियांवाला बाग नरसंहार के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड, लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो इसी के साथ 80 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का यह सेट समाप्त होता है। यदि गांधी युग से और भी कुछ क्वेश्चन छूट रहा है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं किस तरह का क्वेश्चन है, ताकि हमारे जितने भी दर्शक हैं वह आप जो कमेंट करेंगे उसको भी वह देख पाएंगे, उस क्वेश्चन को भी जान पाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।